सत्यानाशी, कटसी या भटकटईया आप मेंसे जादतर लोगों ने इन मेंसे कोई ना कोई नाम तो सुना ही होगा सत्यानाशी का जैसा नाम है इसके गुड़ इससे बिलकुल उल्टे हैं इसके पौधे से निकलने वाला दूद जखमों के लिए रामबाड है इतना ही नहीं ये कुष्ट रोग में भी फायदेमन साबित होता है हालांकि इसकी खेती नहीं होती लेकिन फिर भी ये पौधा पूरे भारत में दिख जाता है ये एक जंगली पौधा है जो खुद ही कहीं भी उगाता है इसमें पीले रंके फूल लगे होते हैं और पूरा पेड काटो से भरा होता है इसके फल चौकोर, काटेदार, प्याले जैसे होते हैं जिनमें राई की तरह छोटे-छोटे काले बीज भरे होते हैं जादातर लोग मानते हैं कि ये पेड जहरीला होता है सत्यनाशी या भटकटईया को पंचांग भी कहा जाता है इसका कारण है कि इसके पत्ते, फूल, फल, जड़ और तने की छाल सभी आयुरुवेधिक काम में आते हैं इसी कारण इसकी जहरीली प्रवृत्ति भी गुर्दाई कही जाती है इसके पत्ते या छाल को कहीं से भी तोड़ा जाए तो इससे दूद जैसा दिखने वाला तरल पदार्थ निकलता है कहा जाता है कि ये दूद जहर होता है मगर क्या आप जानते हैं कि ये जहरेला दूद पुराने से पुराने घावों को भी भर सकता है दरसल ये दूद किटाडू नाशक और विशाडू नाशक होता है जिसे घाव पर लगाने से किसी भी तरह का घाव ठीक हो जाता है कुष्ट रोग जैसी भयानक बिमारी पर भी ये पौधा बहुत कारगर साबित होता है आयुरवेद में पुराने समय से कुष्ट रोग को ठीक करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता रहा है ये पौधा बांजपन में भी बहुत उपयोगी है अगर कोई बांजपन की समस्य से परेशान है तो सत्यानाशी के पौधे की जड़ की छाल को छाया में सुखा कर पीस कर पाउडर बना ले सुभा खाली पेट एक से दो ग्राम की मात्रा में दूद के साथ नियमे 14 दिन तक इसका सेवन निसंतान्ता को दूर करता है इसकी जड़ों का पाउडर सुभा मिश्री के साथ खाने से भी निसंतान्ता खत्म हो जाती है पीलिया रोग से बचने के लिए भी अगर आप सत्यानाशी तेल में गिलोए का रस मिलाकर सेवन करें तो इससे पीलिया बहुत जल्द खत्म की जा सकती है शरीर पर हुई सूजन को दूर करने में भी ये पौधा काफी असरदार साबित होता है इसके साथ ही एकने, जहाईया, डार्क सरकल, पिंपल जैसी तमाम तवचा संबंदी परेशानियों को सत्यानाशी ठीक कर सकता है सत्यानाशी में एंटी बैक्टिरियल गुर पाये जाते हैं, जिससे तवचा पर जो भी बैक्टिरिया से संबंदित परेशानियों होती हैं, उनसे छुटकारा मिल जाता है पीरो रिपोर्ट, न्यूस टाइम नेशन